हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका अपने चैनल ask class में। आज की इस वीडियो में मैट्रिक बोर्ड परीक्षा 2021 के लिए समाजिक विज्ञान के वैसे 20 प्रश्न हम आपको बताएंगे जो परीक्षाओं में बार बार पूछे जाते हैं, बार बार रिपीट होते हैं। तो एक भी प्रश्न को स्किप नहीं करना है, शुरू से अंत तक देखना है। अगर ये वीडियो आप अच्छी तरीके से शुरू से अंत तक देख लेते हैं तो पाँच नंबर आपके पक्के हो जाएंगे। और लास्ट में एक होमवर्क प्रश्न है, उसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में जरूर देना है। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद एक बेल आइकन आता है, उसको ऑल पे दबाइएगा ताकि जब भी हम कोई वीडियो अपलोड करें तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। आइए शुरू करते हैं यहाँ पे पहले नंबर प्रश्न से। तो यहाँ पे देखिए पहला प्रश्न काफ़ी महत्वपूर्ण है। यहाँ पे देखिए ग्राम कचहरी का प्रधान कौन होता है। यहाँ पे पूछा गया है कि ग्राम कचहरी का प्रधान कौन होता है। ए ऑप्शन है पंच, बी ऑप्शन है न्याय मित्र, सी ऑप्शन है सरपंच, डी ऑप्शन है प्रमुख। तो यहाँ पे पूछा गया है कि ग्राम कचहरी का प्रधान कौन होता है, तो ग्राम कचहरी का प्रधान कौन होता है, सरपंच होता है। यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। यहाँ पे अगला प्रश्न है, यहाँ पे देखिए दो नंबर काफी महत्वपूर्ण है। सेफ्टी लैंप के आविष्कारक कौन है। ए ऑप्शन है जेम्स वाट, बी ऑप्शन है हेम्फ्री डेवी, सी ऑप्शन है जॉन के, डी ऑप्शन है न्यूटन। तो यहाँ पे आपको बताना है कि सेफ्टी लैंप के आविष्कारक कौन है। तो जो सेफ्टी लैंप के आविष्कारक है वो कौन है, हेम्फ्री डेवी हैं। तो यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा बी, बी ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही हो जाएगा। काफी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो एक भी प्रश्न को स्किप नहीं करना है, प्लीज शुरू से अंत तक देखिए ताकि आपकी तैयारी बहुत ही अच्छी तरीके से हो जाए। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। यहाँ पे तीन नंबर प्रश्न देखिए काफी महत्वपूर्ण है, वीवीआई प्रश्न है। यहाँ पे देखिए काली मिट्टी किस फसल के लिए उपयुक्त होता है। जो काली मिट्टी होती है वो किस फसल के लिए उपयुक्त होती है। ए ऑप्शन है कपास के लिए, बी ऑप्शन है लीची के लिए, सी ऑप्शन है गेहूं के लिए, डी ऑप्शन है बाजरा के लिए। तो जो काली मिट्टी होती है, ये पूछा गया है यहाँ पे कि किस फसल के लिए उपयुक्त होती है, तो कपास इस पे सबसे अधिक होता है। जो कपास का पैदावार होता है तो काली मिट्टी पे सबसे अधिक होता है, यानी ये कपास के लिए उपयुक्त है। यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही हो जाएगा। देख रहे हैं काफी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो एक भी प्रश्न स्किप मत कीजिए। वीडियो को अभी तक आपने लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए। चार नंबर प्रश्न है यहाँ पे देखिए भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह कौन सा होता है। बंदरगाह क्या क्या होता है, जो जहाज होते हैं पानी वाले जहाज, वो आके यहाँ पे रुकते हैं, जहाँ पे रुकते हैं वो स्टेशन बना होता है, उसे हम लोग बंदरगाह बोलते हैं। तो यहाँ पे देखिए भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह कौन सा है। ए ऑप्शन है कोलकाता, बी ऑप्शन है चेन्नई, सी ऑप्शन है मुंबई, डी ऑप्शन है कांडला। तो यहाँ पे देखिए भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह पूछा गया है, काफी बार परीक्षाओं में ये प्रश्न पूछा गया है। तो भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह कौन सा है, मुंबई बंदरगाह है, वो सबसे बड़ा बंदरगाह है। यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न। यहाँ पे पांच नंबर प्रश्न देखिए, इसमें से कौन प्राकृतिक आपदा नहीं है।
तो सबसे पहले समझिए कि प्राकृतिक आपदा किसे कहते हैं। जो प्राकृतिक आपदा होता है उसे किसे कहते हैं? तो प्राकृतिक आपदा किसे कहते हैं? जो प्राकृतिक के द्वारा घटित होता है उसे हम लोग प्राकृतिक आपदा कहते हैं। और एक होता है मान मानवकृत आपदा, तो जो मानव के द्वारा घटता है उसे मानवकृत आपदा कहते हैं। तो यहाँ पे पूछा गया है कि प्राकृतिक आपदा, तो ये आतंकवाद है तो ये प्राकृतिक के द्वारा नहीं होता है, ये मानव के द्वारा होता है, तो ये प्राकृतिक आपदा नहीं है। सुनामी क्या है? प्राकृतिक आपदा है। बाढ़ क्या है? प्राकृतिक आपदा है, प्राकृतिक के द्वारा होता है। भूकंप क्या है? ये भी प्राकृतिक आपदा है। लेकिन जो आतंकवाद है वो मानवकृत आपदा है, यानी यहाँ पे क्या हो जाएगा? ए ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। इसमें बोला है कि प्राकृतिक आपदा कौन नहीं है, तो प्राकृतिक आपदा कौन नहीं है? आतंकवाद नहीं है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे। अगला प्रश्न देखिए काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है, सर्वाधिक वर्षा कहाँ होती है? ए ऑप्शन है पूर्णिया, बी ऑप्शन है चेरापूंजी, सी ऑप्शन है कोंची, डी ऑप्शन है मानसिनराम। यहाँ पे देखिए पूछा गया कि भारत में सबसे अधिक वर्षा कहाँ पे होता है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। ए ऑप्शन है पूर्णिया, बी ऑप्शन है चेरापूंजी, सी ऑप्शन है कोंची, डी ऑप्शन है मानसिनराम। तो कहाँ सबसे अधिक वर्षा होता है? तो जो मानसिनराम है मेघालय में, वहाँ पे सबसे अधिक वर्षा होता है भारत में। तो यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही हो जाएगा। एक भी प्रश्न को स्किप मत कीजिएगा, शुरू से अंत तक देख लीजिए। यहाँ पे देखिए सात नंबर प्रश्न है, काफी महत्वपूर्ण है, दाल किस पौष्टिक अंश का स्रोत है? जो दाल हम लोग लेते हैं, खाते हैं, उसमें कौन सा पौष्टिक अंश होता है? ए ऑप्शन है कार्बोहाइड्रेट, बी ऑप्शन है प्रोटीन, सी ऑप्शन है विटामिन, डी ऑप्शन है वसा। तो दाल में किस पौष्टिक अंश का स्रोत है? जो दाल है वो किस पौष्टिक अंश का स्रोत है? तो दाल से हमें क्या मिलता है? प्रोटीन मिलता है, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही हो जाएगा। ये देख लेते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए काफी महत्वपूर्ण है, यंग यूरोप की स्थापना किसने किया था? जो यंग यूरोप है उसकी स्थापना किसने किया था? ए ऑप्शन है मेजनी, बी ऑप्शन है गैरीबाल्डी, सी ऑप्शन है विक्टर एमेनुअल, डी ऑप्शन है मुसोलिन। तो यहाँ पे देखिए पूछा गया कि यंग यूरोप की स्थापना किसने किया था, तो यंग यूरोप का स्थापना किसने किया था? मेजनी ने किया था। तो यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा ए, ए ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए नौ नंबर प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है, वीवीआई प्रश्न है। यहाँ पे देखिए कागज का आविष्कार सबसे पहले किस देश में हुआ था? यहाँ पे देखिए पूछा गया कि कागज का आविष्कार किस देश में सबसे पहले हुआ था। ए ऑप्शन है चीन, बी ऑप्शन है जर्मनी, सी ऑप्शन है जापान, डी ऑप्शन है रोम। तो कागज का आविष्कार सबसे पहले किस देश में हुआ था? तो ये चीन में हुआ था। और कागजी मुद्रा अगर पूछे आपसे कि कागजी मुद्रा का आविष्कार सबसे पहले कहाँ पे हुआ था, तो वो भी चीन में हुआ था, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए वीवीआई प्रश्न है, ये भी काफी बार परीक्षाओं में पूछा गया है। अंकोर वाट का मंदिर कहाँ स्थित है? जो अंकोर वाट मंदिर है वो कहाँ स्थित है? ए ऑप्शन है जापान, बी ऑप्शन है कंबोडिया, सी ऑप्शन है थाईलैंड, डी ऑप्शन है चीन। तो यहाँ पे पूछा गया है कि अंकोर वाट का जो मंदिर है वो कहाँ स्थित है? तो अंकोर वाट का मंदिर कहाँ पे स्थित है? कंबोडिया में। और इसे किसने बनाया था? तो सूर्यवर्मन द्वितीय ने। और यह मंदिर किसे समर्पित है? तो विष्णु के, विष्णु जी के लिए ये मंदिर क्या है? समर्पित है। तो यहाँ पे पूछा गया है कि अंकोर वाट का मंदिर कहाँ पे स्थित है? तो कंबोडिया में ये स्थित है, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही हो जाएगा। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। यहाँ पे देखिए ग्यारह नंबर प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है, जालियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? पूछा गया गया है इस प्रश्न में कि जो जालियांवाला बाग हत्याकांड है वो कब हुआ था, जिसमें हजारों बेगुनाह लोग मारे गए थे। ए ऑप्शन है तेरह अप्रैल 1919, काफी महत्वपूर्ण है। बी ऑप्शन है यहाँ पे देखिए चौदह अप्रैल 1919, यहाँ पे सी ऑप्शन देखिए पंद्रह अप्रैल 1919, यहाँ पे डी ऑप्शन है सोलह अप्रैल 1919। ये प्रश्न काफ़ी महत्वपूर्ण है तो इसे आप लोग याद रखिएगा। जो जालियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था वो कब हुआ था? तेरह अप्रैल 1919 को, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही हो जाएगा। ये देख लेते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए बारह नंबर, निम्न में से कौन बीमारू राज्य है? ये तो फेवरेट क्वेश्चन है बिहार बोर्ड का। यहाँ पे पूछा गया है कि निम्न में से कौन बीमारू राज्य है। ए ऑप्शन है दिल्ली, बी ऑप्शन है हरियाणा, सी ऑप्शन है पंजाब, डी ऑप्शन है बिहार। तो यहाँ पे देखिए पूछा गया है कि कौन इसमें से बीमारू राज्य है, तो बीमारू राज्य कौन सा है? बिहार जो है क्या है? बीमारू राज्य है, यानी डी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे सही हो जाएगा। काफी महत्वपूर्ण है और ये सभी प्रश्न बार बार परीक्षाओं में आते हैं, इसीलिए हम सोचे आपको बता दें। यहाँ पे देखिए तेरह नंबर प्रश्न है, किस नदी को बिहार का शोक कहा जाता है? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे पूछा गया कि किस नदी को बिहार का शोक कहा जाता है। ए ऑप्शन है कोसी नदी, बी ऑप्शन है गंगा नदी, सी ऑप्शन है गंडक नदी, डी ऑप्शन है पुनपुन नदी। तो यहाँ पे पूछा गया है कि किस नदी को बिहार का शोक कहा गया है, तो जो यहाँ पे देखिए कोसी नदी है उसे बिहार का क्या कहा गया है? शोक कहा गया है, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे। अगला प्रश्न है यहाँ पे देखिए चौदह नंबर प्रश्न है, यूरेनियम का उत्पादक स्थल कौन सा है? यहाँ पे पूछा गया है कि जो यूरेनियम का उत्पादक स्थल है वो कौन सा है। ए ऑप्शन है डिगबोई, बी ऑप्शन है झरिया, सी ऑप्शन है घाटशिला, डी ऑप्शन है जादूगोड़ा। तो यहाँ पे देखिए पूछा गया कि यूरेनियम का उत्पादक स्थल भारत में कौन सा है, तो भारत में यूरेनियम का उत्पादक स्थल कौन सा है? जादूगोड़ा है, काफी महत्वपूर्ण है, यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए काफी महत्वपूर्ण है, ये चावल कैसा फसल है? जो चावल है वो कैसा फसल है? ए ऑप्शन है खरीफ फसल, बी ऑप्शन है रबी फसल, सी ऑप्शन है जायद फसल, डी ऑप्शन इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे देखिए जो चावल है वो कैसा फसल है, तो जो चावल है वो कैसा फसल है? खरीफ फसल है, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा? यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए एक बार गेहूं पूछता है कि गेहूं कैसा फसल है, तो जो गेहूं है वो कैसा फसल है? रबी फसल है। तो ये दोनों प्रश्न आपका याद करके रख लीजिए, एक ना एक कोई भी प्रश्न आपको परीक्षा में देखने को मिल जाएगा कि चावल कौन सा फसल है तो खरीफ फसल है, गेहूं कौन सा फसल है तो रबी फसल है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न है यहाँ पे। अगला प्रश्न है यहाँ पे देखिए 16 नंबर प्रश्न है, भारत का केंद्रीय बैंक कौन सा है? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है, पूछा गया कि भारत का केंद्रीय बैंक कौन सा है। ए ऑप्शन है Reserve Bank of India, B option है State Bank of India, C option है क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक, डी ऑप्शन है पंजाब नेशनल बैंक। तो यहाँ पे पूछा गया है कि भारत का केंद्रीय बैंक कौन सा है, तो भारत का केंद्रीय बैंक कौन सा है? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है। तो यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा ए, ए ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही हो जाएगा। एक प्रश्न और आता है कि बैंकों का बैंक किसे कहा जाता है। एक प्रश्न आता है कि बैंकों का बैंक किसे कहा जाता है, तो बैंकों का बैंक किसे कहा जाता है? तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को ही कहा जाता है बैंकों का बैंक। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो इसे भी आप लोग याद कर लीजिएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे 17 नंबर प्रश्न है, छापखाना का आविष्कार किसने किया था? यहाँ पे देखिए प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है, जो छापखाना होता है यानी प्रिंटिंग होता है उसका आविष्कार किसने किया था? ए ऑप्शन है गैरीवाल्डी, बी ऑप्शन है मेजनी, सी ऑप्शन है गुटेनबर्ग, डी ऑप्शन है मुसेलिन। तो यहाँ पे आपको बताना है कि जो छापखाना है उसका आविष्कार किसने किया था, तो छापखाना का आविष्कार किसने किया था? गुटेनबर्ग ने किया था। तो यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा सी, सी ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। और गुटेनबर्ग ने सबसे पहले कौन से किताब को छापा था, तो ये जो बाइबिल होता है उसे ही क्या इन्होंने छापा था। ये देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए 18 नंबर प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है, वेदों की ओर लौटो का नारा किसने दिया? काफी महत्वपूर्ण है। यहाँ पे बोला गया है प्रश्न में कि वेदों की ओर लौटो का नारा किसने दिया? ए ऑप्शन है रामकृष्ण परमहंस, बी ऑप्शन है स्वामी विवेकानंद, सी ऑप्शन है स्वामी दयानंद सरस्वती, डी ऑप्शन है मोहन राय। तो यहाँ पे देखिए जो वेदों की ओर लौटो के नारा दिए थे वो कौन थे? वो स्वामी दयानंद सरस्वती थे। यानी यहाँ पे क्या हो जाएगा बी, यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही हो जाएगा। स्वामी विवेकानंद पे आप लोग टिक मत लगाइएगा, गलत हो जाएगा। वेदों की ओर लौटो का नारा किसने दिया था? तो स्वामी दयानंद ने जी ने दिया था। तो बिल्कुल यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे 19 नंबर प्रश्न देखिए, वार एंड पीस के लेखक कौन है? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे देखिए जो वार एंड पीस पुस्तक है उसके लेखक यहाँ पे पूछा गया है कौन है। ए ऑप्शन है कार्ल मार्क्स, बी ऑप्शन है लियो टोल्स्टॉय, सी ऑप्शन है एंजलस, डी ऑप्शन है न्यूटन। तो यहाँ पे देखिए वार एंड पीस के लेखक कौन है, तो वार एंड पीस के लेखक कौन है, लियो टोल्स्टॉय हैं। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही हो जाएगा। और ये काफी महत्वपूर्ण है आपके परीक्षा के लिए। आइए देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे।
अगला प्रश्न है यहाँ पे देखिए 20 नंबर, नेपा नगर किसके लिए प्रसिद्ध है? भारत में जो नेपा नगर है वो किसके लिए प्रसिद्ध है? ए ऑप्शन है चीनी के लिए, बी ऑप्शन है सीमेंट के लिए, सी ऑप्शन है अखबारी कागज के लिए, यहाँ पे डी ऑप्शन देखिए सुई कपड़ों के लिए। तो यहाँ पे देखिए पूछा गया है कि जो नेपा नगर है वो किसके लिए प्रसिद्ध है? तो ने, नेपा नगर जो भारत में है वो अखबारी कागज, जो अखबार पे जिस कागज पे जो न्यूज़पेपर होता है, प्रिंटिंग होता है, वो अखबारी कागज होता है, उसके लिए जो नेपा नगर है वो क्या है, प्रसिद्ध है। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ऐसे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिखाई दे रहा होगा, उससे सब्सक्राइब कर लीजिए। एक ही बार किया जाता है, अगर आपने नहीं किया होगा तब आप सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में जो बेल आइकन है उसको ऑल पे दबाइएगा, ताकि जब भी हम कोई वीडियो अपलोड करें तो नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए और आप जल्दी से उस वीडियो को देख सकें। वीडियो अच्छी लगी, यहाँ पे देख लीजिए एक होमवर्क प्रश्न है, होमवर्क प्रश्न यहाँ पे देख लीजिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। यहाँ पे देखिए थोड़ा ट्रिकी भी है तो आपको इसे जरूर बताइएगा। योजना आयोग को भंग करके किस योजना को बनाया गया, काफ़ी महत्वपूर्ण है, इसका जवाब आप लोग जरूर दीजिएगा कि जो पहले योजना आयोग था उसे भंग करके यानी उसे हटा के नया कौन सा योजना बनाया गया है। ए ऑप्शन है नीति आयोग, बी ऑप्शन है वित्त आयोग, सी ऑप्शन है राज्य वित्त आयोग, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, ऐसे तीर का बटन दिख रहा होगा उसे दबा के अपने व्हाट्सएप से अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, व्हाट्सएप ग्रुप पे शेयर कीजिए, बोलिए चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। अगर सब्सक्राइब आप भी नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए और ऐसे बेल आइकन आएगा उसको ऑल पे दबाइएगा ताकि जब भी हम कोई वीडियो अपलोड करें तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। Thank you for watching, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए, टेक केयर और बढ़िया से पढ़ते रहिए।